Savi के साथ हुआ ईशान की वजह से बड़ा हादसा और यहीं पर आएगा सीरियल Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Main में ज़बरदस्त ट्रैक। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ रीवा ने भोसले निवास छोड़ दिया है और वापस अपने घर चली गई है तो वहीं रीवा के पेरेंट्स रीवा को घर पर देख के शॉक्ड हो जाते हैं और पूछते हैं कि रीवा क्या हुआ, तुम अचानक यहाँ कैसे? जहाँ रीवा ये कहते हुए नजर आने वाली है कि मैं ईशान के प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि मुझे खुद नहीं समझ आ रहा था कि मैं क्या कर रही हूँ, लेकिन मेरी आंखें अब Savi ने खोल दी हैं। उसने मेरा चेहरा सच्चाई के आईने में दिखाया, तब जाके मुझे समझ आया कि सोसाइटी में मेरी क्या इमेज बन रही है और जिसे मैं जानते हुए भी नज़रअंदाज कर रही थी। लेकिन मैं Savi का दिल से thanks बोलना चाहती हूँ कि उसने जो कुछ भी किया अच्छा किया। जहाँ स्वाति कहती है कि रीवा Savi एक अच्छी और सच्ची लड़की है, गलत तो वो भोसले परिवार है जो उस लड़की के साथ साथ तेरी भी ज़िंदगी बर्बाद कर रहा था। चलो अब तू हमारे पास वापस लौट के आ गई है, यही हमारे लिए खुशी की बात है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां Savi दूसरे दिन रीवा के घर पहुंच जाती है तो वहीं स्वाति को गलतफहमी हो जाती है कि कहीं Savi उसकी बेटी को वापस लेने तो नहीं आई है, इसलिए वो ईशान को कॉल कर देती है और पूछती है कि तुम्हारी बीवी हमारे घर पर क्यों आई है। जहां ईशान शॉक्ड हो जाता है और जल्दी से रीवा के घर पहुंच जाता है तो वहीं ईशान Savi को कुछ भी नहीं बोलने देता और उसका हाथ पकड़ के अपने साथ वापस ले जा रहा होता है अपनी कार में। तो वहीं ईशान एक जगह पे अपनी गाड़ी रोकता है और Savi को गुस्से में कुछ कह ही रहा होता है कि तभी Savi बोल पड़ती है कि ईशान सर, मुझे आपसे बात ही नहीं करनी है, क्योंकि आपको मेरी किसी भी बात पर यकीन तो करना नहीं होता। मैं क्यों रीवा मैम को घर से निकालूंगी, जबकि हमारी शादी के तो कोई मायने ही नहीं है। मैं तो सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहती हूँ, ना कि किसी का रिश्ता तोड़ने में। जहाँ ईशान कह देता है कि मैं बस इतना चाहता हूँ Savi कि तुम मेरे घर के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करो और अक्का साहिब की सारी बातें मानो। जी हाँ दोस्तों, शो की कहानी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जहां ईशान Savi से कार में बैठने के लिए कहता है, लेकिन Savi ईशान के साथ जाने से मना कर देती है और भागते हुए वहां से चली जाती है। तो वहीं ईशान भी उसके पीछे भागता है और इसी दौरान Savi एक गाड़ी से जाके टकरा जाती है और उसके साथ हो जाता है एक हादसा। तो दोस्तों, सीरियल से जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप सब बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।